नमस्कार मैं शालिमी और आप देख रहे हैं दाब बेहार 24 आए बढ़ते हैं आशकी बड़ी खबर की ओर राजजानी में आटो लिफ्टर गैंग के सदस्यों ने एक व्यापारी को अपने शुकार बना कर एक लाक रुपे उड़ा कर फरार हुए ताज़ा मामला पठना के कोतवाली थाना छेत रिलाके का है जहां ट्रेन पकड़ और अंगबाद से आये आलू व्यापारी पठना जंक्शन पहुचा बताया जा रहा है कि स्टेशन के बाहर पहुच आटो पर पीड़ व्यापारी सवार हुआ जिस आटो पर चालक के अलावा दो अन्य सवार हुए पीडित परमेश्वर महता आलू व्यपारी की माने तो पीडित आलू की खरीदारी करने गानी मैदान अंटा घाट स्थित सब्जी मंडी जाने के लिए आटो में सवार हुआ था कुछ दूर जाने के बाद आटो चालक ने मूर्ती विसरजन के रास्ता बंद का बहाना बना कर आटो को सुनसान जगा ले गया जहां आटो खराब होने का बहाना बना पीडित को जबरनतार फरार हो गया इदर पीडित परमेश्वर ने जब अपने फूल पैंट की जेब में रखे एक लाक रुपे को नहीं देखा तो वे घबरा गया दरासल आटो लिफटर गैंग के सदस्यों ने पीडित के फूल पैंट के जेब को बलेट से काट निकाल लिया जिसका बता पीडित को नहीं इस पर बैठो चलो हम गांधी मेदान पहुंचा देंगे और वहां से जेंपू दरा हम लोग दो आदमी थे तो आगे बढ़े तो बला की रस्ता कलो यह से इसे निकलना है तो आगे ले जा करके और उतार दिया आप बला की दसका नहीं है आपको गांधी अथी गोल घर से ग कर्यार आप देख लेंगे पोकित कटाया हुआ है एक लखे दा मेरे पास था आलू बढ़ जा रहे हैं कहां से अपा और अप यह नहीं होए तार आप महाला नहीं मालू है तेहा तेरिया था पतना पर नहीं हो तो आप लाव तेम्प वाला की एक लिएम में आपको गोल घर तो आभी आप पॉंचे है अभी तो मैं कॉत्वाली थाना हूं पत्ना में यहां लिखित दिये है यहां आवेदन दिये हैं और गया बोले कि करवाई किया जागा अलू के लिए लेने जा रहे थे आलू करने के लिए बेचने के लिए हम दुजगार है शर्डाध का उमर हो गय कि यहां कहां से उटो पर बैठ थे रे को लम और के पास बैशे से है त्सकेया कर फिर पार कि अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाका तब तक लिए नमस्कार और देखते रहिए दा बिहार 24